दोस्तों, महिंद्रा थार का मज़ा अब महिंद्रा के इस नए सीरीज़ ट्रैक्टर पर, क्योंकि कंपनी ने महिंद्रा थार वाला इंजन इस नए ट्रैक्टर पर प्रोवाइड कराया है। और यही नहीं दोस्तों, इसमें आपको फुल्ली साइड शिफ्ट गियर बॉक्स के साथ में कंपनी इसमें दे रही है पंद्रह प्रकार की आगे वाली स्पीड, वहीं पंद्रह प्रकार की पीछे वाली स्पीड, यानी कि इसमें आपको तीस गियर देखने को मिलने वाले हैं। दोस्तों, कंपनी इसमें दे रही है बी एस फोर यानी कि C R D I engine, जो कि आपको महिंद्रा थार वाले इंजन पर देखने को मिलने वाला है। यानी कि माइको बॉस का इनलाइन पंप का कंपनी ने झंझट ही खत्म कर दिया है। अब यह ट्रैक्टर अच्छा खासा परफॉर्मेंस के साथ कम डीजल खपत करने वाला है और इसमें भी आपको डीजल सेवर मोड देखने को मिल जाते हैं, जिससे कि आप अच्छी खासी कमाई कर सकते हैं। और दोस्तों, इस ट्रैक्टर की कटिंग को और भी ज़्यादा आसान बनाने के लिए महिंद्रा इस नए ट्रैक्टर पर दे रहा है dual acting hydraulic power steering. दोस्तों, सबसे मजे की बात तो ये है, इस नए ट्रैक्टर पर आपको नई टेक्नोलॉजी का इंजन और नया पंप मिलने वाला है, जिसके चलते आप अच्छी खासी कमाई भी करने वाले हैं। क्योंकि दोस्तों, यह ट्रैक्टर ना ही डीजल बर्बाद करने वाला है और ना ही ट्रैक्टर की परफॉर्मेंस पर कोई गिरावट आने वाली है, क्योंकि इसमें आपको लोड के हिसाब से मोड़ देखने को मिलने वाले हैं, जिससे आप भाड़ा या फिर अपने खुद के खेत पर अच्छा खासा डीजल बचा सकते हैं और पैसे की बचत कर सकते हैं। दोस्तों, कंपनी ने इस नए ट्रैक्टर को लॉन्च किया है डिगी सेंस के साथ, जिसमें आपको फोर जी सिस्टम देखने को मिल जाता है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं एम बूस्ट का, यानी कि काफ़ी ज़्यादा हाई परफॉर्मेंस इंजन देखने को मिल जाता है। डिगी सेंस फोर जी होने से आप ट्रैक्टर पर कोई भी देखरेख बड़े आसानी से कर सकते हैं अपने मोबाइल से। और इस नए ट्रैक्टर पर आपको 380 एम एम का ग्राउंड क्लियरेंस देखने को मिल जाता है, जिसके चलते आप ट्रैक्टर को बहुत ही कम जगह पर आसानी से निकाल सकते हैं। और इसका फ्रंट एक्सल आपको एडजस्टिंग टाइप का देखने को मिल जाता है, जिसके चलते आप कोई भी फसल पर आप ट्रैक्टर बड़े आसानी से आगे या फिर बाहर या फिर कहीं भी निकाल सकते हैं। और इसमें ट्रैक्टर पर चढ़ने के लिए आपको टू स्टेप टाइप का पायदान देखने को मिल जाता है। दोस्तों, इसमें भी आपको हीट गार्ड वगैरह सब कुछ देखने को मिलने वाला है। वीडियो पर आगे हम बात करेंगे। सबसे पहले आप देख सकते हैं ट्रैक्टर पर लुक कुछ इस तरह का देखने को मिल जाता है। कंपनी इसमें दे रही है सस्पेंडेड टाइप के पेडल, जिसमें आपको क्लच के और ब्रेक के दोनों पेडल देखने को मिल जाते हैं। दोस्तों, इसमें जो कंपनी ने देख सकते हैं ऊपर का प्लेटफॉर्म बना कर दिया है, पूरा महिंद्रा थार वाला देखने को मिलने वाला है। और इसमें आपको जो सीट मिलने वाली है डिलक्स टाइप की एडजस्टेबल सीट का यूज़ किया गया है। दोस्तों, साइड में देख सकते हैं कंपनी दे रही है पार्किंग ब्रेक, इसमें आपको काफ़ी ज़्यादा लीवर देखने को मिलने वाले हैं। और इस ट्रैक्टर पर आपको जो पीटीओ मिलने वाली है 540 स्टैंडर्ड रिवर्स पीटीओ और 540 इकोनॉमी 50 एचपी की दमदार पीटीओ पावर देखने को मिल जाती है। दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हैं कंपनी दे रही है फुल्ली साठ शिफ्ट गियर बॉक्स, जो कि high low medium gear box के साथ में यह ट्रैक्टर आपको मिलने वाला है। और इसमें कंपनी ने यूज़ किया है पार्टियल सिंक्रो में साठ शिफ्ट गियर बॉक्स और यहाँ पर आपको पीटीओ का लीवर देखने को मिल जाता है। उसी के साइड में आपको पार्किंग ब्रेक दिया गया है, पीछे आपको पीटीओ ऑपरेट के लिए लीवर देखने को मिल जाता है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं वन टू थ्री फोर वाला लीवर देखने को मिल जाता है। उसी के नीचे आपको डिफरेंशियल लॉक देखने को मिल जाता है।
नीचे आपको देख सकते हैं पैर की रेस और ब्रेक के बटन देखने को मिल जाते हैं। देख सकते हैं इसके प्लेटफॉर्म पर आपको मैट देखने को मिलने वाला है और यहाँ पर आपको हाइड्रोलिक कंट्रोल के लिए दो लीवर देखने को मिल जाते हैं, जिससे कि हाइड्रोलिक को आप अपने हिसाब से ऑपरेट कर सकते हैं। दोस्तों बात कर लेते हैं इस ट्रैक्टर की स्टीयरिंग की और डैशबोर्ड की। फेंडर आप देख सकते हैं कुछ इस तरह के देखने को मिल जाते हैं। दोस्तों इसमें आपको जो स्टीयरिंग मिलने वाली है, कंपनी दे रही है योवर टेक प्लस जैसे, जिसमें आपको लोगो वगैरह महिंद्रा का भी देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कंपनी दे रही है डैशबोर्ड, जो कि इसमें आपको फुल डिजिटल देखने को नहीं मिलता है, एनालॉग और डिजिटल का कॉम्बिनेशन किया गया है। दोस्तों अब मेन बात आती है इस ट्रैक्टर की डीजल सेवर की, तो इसमें आपको तीन मोड देखने को मिल जाते हैं। दोस्तों मान लेते हैं अगर आप भाड़ा वाला काम कर रहे हैं और खाली ट्रॉली को आप ट्रैक्टर पर कहीं ले जा रहे हैं तो डीजल सेवर मोड चुन सकते हैं। वहीं अगर आप ट्रैक्टर से नॉर्मल रोड पर काम कर रहे हैं तो नॉर्मल मोड चुन सकते हैं। दोस्तों अगर आप ट्रैक्टर से हैवी इंप्लीमेंट जैसे कि रिवर्सिबल प्लाऊ या फिर ओवरलोड ट्रॉली या फिर कोई भी हैवी इंप्लीमेंट चला रहे हैं तो आप पावर मोड चुन सकते हैं, जिससे कि ट्रैक्टर पर कोई भी गिरावट नहीं आएगी परफॉर्मेंस पर। आप आपका ट्रैक्टर अच्छा खासा परफॉर्मेंस के साथ में डीजल की बचत भी करने वाला है। दोस्तों कंपनी इसमें दे रही है सिंगल पीस बोनट और इसमें आपको जो फ्यूल टैंक मिलने वाला है कैटेगरी के हिसाब से कंपनी इसमें दे रही है छियासठ लीटर वाला फ्यूल टैंक और देख सकते हैं फ्यूल टैंक आपको कुछ इस तरह का देखने को मिल जाता है, जो कि महिंद्रा ने इस नए ट्रैक्टर पर जो फ्यूल टैंक प्रोवाइड कराया है सामने ही प्रोवाइड कराया है और इसमें आपको गोल टाइप का शेप देखने को मिल जाता है। इसमें कंपनी दे रही है ड्राई टाइप का डुअल एलिमेंट वाला एयर फिल्टर, जो कि बोनट के अंदर ही माउंट किया गया है। दोस्तों बात कर लेते हैं इस ट्रैक्टर के और भी कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स की। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं इस ट्रैक्टर के इंजन की। तो कंपनी ने इस ट्रैक्टर पर जो इंजन यूज़ किया है, चार सिलेंडर का छप्पन एच पी कैटेगरी के अंदर आने वाला हाई परफॉर्मेंस दमदार इंजन देखने को मिल जाता है, जिसमें कंपनी ने दिया है बी एस फोर यानी कि सी आर डी I जैसी नई टेक्नोलॉजी। और इसमें आप देख सकते हैं ट्रैक्टर का लुक कुछ इस तरह का देखने को मिल जाता है। साइलेंसर के ऊपर महिंद्रा इसमें दे रहा है जाली, जो कि अच्छी क्वालिटी की देखने को मिलने वाली है। सामने आपको दो हेलोजन टाइप की हेडलाइट देखने को मिल जाती है और सामने आपको क्रोम फिनिश के साथ में डिजाइन वाली जाली देखने को मिल जाती है। दोस्तों इस ट्रैक्टर पर आपको जो ट्रैक्टर का पूरा वजन देखने को मिलने वाला है 2130 किलोग्राम का मिल जाता है। वहीं 2145 mm के व्हील बेस के साथ में 3630 mm की लेंथ मिल जाती है। दोस्तों इसमें आपको 380 से तीन सौ पचासी एम एम का ग्राउंड क्लियरेंस देखने को मिल जाता है। और इस ट्रैक्टर पर आप देख सकते हैं कंपनी ने दिए हैं हाई परफॉर्मेंस वाले ड्यूअल ड्यूअल टेंडम पंप, जिससे कि ट्रैक्टर की बेहतर सेंसिंग हो सके और आप ट्रैक्टर को बहुत ही आसानी से 10 से 12 घंटे चला सकें, जिसके चलते आपको स्मूथ स्टीयरिंग देखने को मिल जाती है। सात पचास सोलह का फ्रंट टायर साइज देखने को मिल जाता है। चलिए बात कर लेते हैं इस ट्रैक्टर के रियर टायर साइज की। तो इसमें भी आपको जो रियर टायर देखने को मिलने वाला है सोलह नौ अट्ठाईस का सबसे बड़ा टायर साइज देखने को मिल जाता है। दोस्तों टायर और फेंडर के बीच में अच्छा खासा गैप कंपनी ने मेंटेन कर कर रखा है और यहाँ पर आप देख सकते हैं की का सिस्टम देखने को मिल जाता है। और यह ट्रैक्टर आप चाबी से ही चालू कर सकते हैं और चाबी से ही बंद कर सकते हैं। इसमें कोई लीवर वगैरह खींचने की कोई भी झंझट नहीं है। इसमें कंपनी ने पूरा सिस्टम ही बदल दिया है, यानी कि इसमें आपको महिंद्रा थार वाला मज़ा आने वाला है।
दोस्तों, कंपनी इसमें दे रही है हेड गार्ड, देख सकते हैं कुछ इस तरह का सिस्टम देखने को मिल जाता है। और इस तरफ़ भी आपको डिगी सेंस फोर का सिस्टम देखने को मिल जाता है। दोस्तों, यानी कि आप ट्रैक्टर को अपने मोबाइल से कनेक्ट कर सकते हैं। इसमें आपको जीपीएस लोकेट सिस्टम देखने को मिल जाता है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कंपनी दे रही है हाइड्रोलिक फिल्टर, जो कि काफ़ी बड़ा साइज़ का दिया गया है। यही नहीं दोस्तों, पीछे का प्रोफाइल भी कंपनी ने काफ़ी दमदार हाई परफॉर्मेंस के साथ में बना कर दिया है, जिससे कि आप ट्रैक्टर पर कोई भी इंप्लीमेंट बड़े आसानी से खींच सकते हैं। इसमें आपको कोई भी टूट फूट या फिर कोई भी दिक्कत नहीं होने वाली है। पीछे का लुक देख सकते हैं, कुछ इस तरह का देखने को मिल जाता है। दोस्तों, इसमें आपको जो लिफ्टिंग कैपेसिटी मिलने वाली है 2200 किलोग्राम की लिफ्टिंग कैपेसिटी के साथ में 540 स्टैंडर्ड रिवर्स पीटीओ और 540 इकोनॉमी के साथ कंपनी इसमें दे रही है 50 एचपी की दमदार पीटीओ पावर। और इसमें आप देख सकते हैं जो रियल एक्सल देखने को मिलने वाला है ईपीआई टाइप का रियल एक्सल देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कंपनी दे रही है लिफ्ट महा हाइड्रोलिक की ब्रांडिंग, जो कि देख सकते हैं इसमें आपको नीचे कंपनी ने चार होल लगा कर दिए हैं, जिससे कि आप नंबर प्लेट वगैरह मॉडिफाई कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आप ट्रैक्टर से ट्रॉपलिंग वाला काम ज़्यादा यूज़ करते हैं, यानी कि सेंसिंग वाला, तो इसमें कंपनी ने दिए हैं सेंसिंग की डबल डबल रॉड, जिससे कि ट्रैक्टर बेहतर सेंसिंग के साथ में अच्छा परफॉर्मेंस दे पाए। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कंपनी ने सेंसिंग के लिए टू पॉइंट लिंकेज दिए हैं और आपको कंपनी ने इस ट्रैक्टर पर ट्रॉली वगैरह यूज़ करने के लिए डुअल पॉइंट कंट्रोल बॉल देखने को मिल जाते हैं। दोस्तों, कंपनी ने इस ट्रैक्टर पर और भी काफ़ी ज़्यादा हाई परफॉर्मेंस वाले पार्ट्स दिए हैं, जैसे कि इसमें हिच देख सकते हैं काफ़ी दमदार देखने को मिल जाती है, जिससे कि हिच को आप अपने हिसाब से कंट्रोल कर सकते हैं ऊपर या फिर नीचे। और इसके फेंडर को अगर आपको एडजस्ट करना है तो इसमें आपको सिंगल पॉइंट एक्स्ट्रा देखने को मिल जाता है, जिससे कि फेंडर को भी आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। और इसमें काफ़ी ज़्यादा गोल टाइप का हैवी ड्यूटी वाला जैक दिया गया है, जिसमें आपको थ्री चार पॉइंट लिंकेज देखने को मिल जाते हैं, जिससे कि आप जैक को भी अपने हिसाब से कंट्रोल कर सकते हैं। तो पीछे का लुक देख सकते हैं, कुछ इस तरह का महिंद्रा ने इस नए ट्रैक्टर पर प्रोवाइड कराया है। दोस्तों, यही नहीं, इस ट्रैक्टर पर आपको जो इंडिकेटर देखने को मिलने वाली है, देख सकते हैं काफ़ी बेहतरीन क्वालिटी की देखने को मिल जाती है। तो आशा करता हूँ दोस्तों वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो के लिए एक लाइक और चैनल सब्सक्राइब जरूर करना इसी तरह के नए नए वीडियोस देखने के लिए। तो दोस्तों ये था महिंद्रा की तरफ से रिसेंटली लॉन्च किया गया महिंद्रा नोवो 605 DI, जो कि इस ट्रैक्टर पर आपको डिगी सेंस देखने को मिलने वाला है। यानी कि दोस्तों डिगी सेंस 4G, इसमें आप अपने मोबाइल को लोकेट कर सकते हैं, मोबाइल से कनेक्ट कर सकते हैं ट्रैक्टर को, और आप ट्रैक्टर को पता कर सकते हैं हमारे ट्रैक्टर पर कौन सा फॉल्ट आने वाला है या फिर कौन सा फॉल्ट चल रहा है या फिर ट्रैक्टर हमारा कहाँ पास चल रहा है, सब कुछ आप जानकारी पा सकते हैं। तो मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में अगली जानकारी के साथ। अच्छा लगा हो वीडियो तो लाइक और चैनल सब्सक्राइब जरूर करना।